नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, कक्षा पाँच के हिंदी क्लास में आपका स्वागत है। विद्यार्थी मित्रों, इकाई चार सोच अपनी अपनी पाठ को आपने चित्र के माध्यम से अभ्यास किया। अब हम पाठ्यपुस्तक में दिए गए अभ्यास के प्रश्नों को समझेंगे। तो चलो हम प्रश्नों को समझते हैं। इकाई तीन, सोच अपनी अपनी। अभ्यास के प्रश्नों। प्रश्न एक, प्रश्नों के उत्तर दीजिए। विद्यार्थी मित्रों, यहाँ पर प्रश्न दिए गए हैं, आपको उसके उत्तर ढूंढने होंगे। प्रश्न नंबर एक, सूरज निकलने पर पक्षी क्या कर रहे हैं? सूरज निकलने पर पक्षी क्या कर रहे हैं? सूरज निकलने पर पक्षी दाना चुगने के लिए निकल पड़े हैं। प्रश्न दो, चरवाहा क्या कर रहा है? आप अपने पाठ्यपुस्तक के चित्र में देख सकते हो कि चरवाहा अपनी गाय चराने के लिए निकल पड़ा है। प्रश्न तीन, नारियल के कितने पेड़ हैं? चित्र में देखकर गिनिए। प्रश्न चार, चित्र में घर कितने हैं? चलो चित्र में देखकर गिनो कितने घर हैं। प्रश्न पाँच, बच्चे बगीचे में क्या कर रहे हैं? आप चित्र में देख सकते हो। देखो बच्चे क्या कर रहे हैं। छः, चरवाहे के हाथ में क्या है? चरवाहे के हाथ में आपको क्या दिखाई दे रहा है? देखो देखो चित्र में देखो। यह सारे प्रश्न के उत्तर आपको चित्र में देखकर तैयार करने होंगे। विद्यार्थी मित्रों, अब हम प्रश्न दो देखते हैं। प्रश्न दो, सोचकर बताइए। विद्यार्थी मित्रों, यहाँ पर दिए गए प्रश्नों के उत्तर आपको सोचकर तैयार करने होंगे। प्रश्न एक, चरवाहे क्या सोचते होंगे? क्या सोचते होंगे बताओ।
मुझे तो लगता है कि चरवाहा सोचता होगा कि गाय चराने कहाँ जाएंगे, नदी की ओर जाए या जंगल की ओर जाए, ज़्यादा घास कहाँ मिलेगी। आप सोचो, आपको क्या लगता है? दो, सूरज निकलने पर क्या क्या होता है? सोचो, सुबह हो जाती है तब क्या क्या होता है, सोचकर बताओ। प्रश्न तीन, तुम बगीचे में होते तो क्या करते? आप लोग बगीचे में जाते हो तो क्या करते हो? प्रश्न चार, कुत्ता क्या सोच रहा होगा? सोचो और बताओ। प्रश्न पाँच, तितली उड़ती क्यों है? आपने तितली तो देखी होगी, सोचो क्यों उड़ती होगी? प्रश्न छः, दो या तीन पक्षी साथ साथ क्यों उड़ते हैं? आपने पक्षियों को उड़ते हुए तो देखा होगा, देखा है ना? तो सोचो। विद्यार्थी मित्रों, यह प्रश्नों के उत्तर आपको ध्यान से सोचकर तैयार करने होंगे। प्रश्न तीन, चित्र के आधार पर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। विद्यार्थी मित्रों, प्रश्नों के उत्तर लिखने से पहले मैं आपको यह कहानी सुनाती हूँ। तो चलो हम कहानी सुनते हैं। एक टोपी बेचने वाला व्यापारी टोपियाँ बेचने के लिए गांव जा रहा था। गर्मी के कारण वह थक गया था। गर्मी के कारण वह थक गया था। उसने एक पेड़ के नीचे टोपिया की टोकरी रखी और वह आराम करने लगा। थोड़ी ही देर में उसे नींद आ गई। व्यापारी तो सो गया। जब उसकी नींद खुली तो उसने देखा कि टोकरी तो खाली थी। खाली टोकरी देखकर वह चौंक उठा।
वह तो इधर उधर देखने लगा। फिर उसने पेड़ के ऊपर देखा। पेड़ के ऊपर कई बंदर बैठे हुए थे। सभी बंदरों ने अपने सिर पर टोपियाँ पहनी हुई थी। टोपी वाले को बहुत गुस्सा आया। उसने बंदरों को पत्थर मारना शुरू किया। फिर भी बंदरों ने उसकी टोपी वापस नहीं दी। टोपी वाले को एक विचार सूझा। उसने क्या किया पता है आपको? उसने अपने सिर की टोपी उतारी और जमीन पर फेंक दी। तब क्या हुआ पता है आपको? चलो मैं बताती हूँ। तब बंदरों ने भी अपनी अपनी सिर की टोपियाँ उतारकर जमीन पर फेंक दी। इसलिए तो बंदरों को नकलची बंदर कहा जाता है। अब टोपी वाले ने क्या किया पता है आपको? टोपी वाले ने जल्दी जल्दी टोपियाँ इकट्ठी की और टोकरी में रख दी। अपनी सारी टोपियाँ मिल गई, इसलिए टोपी वाला तो खुश खुश हो गया। अब टोपी वाला अपनी टोपियाँ की टोकरी लेकर दूसरे गांव बेचने के लिए निकल पड़ा। विद्यार्थी मित्रों, कहा जाता है कि नकल में अकल नहीं होती।
विद्यार्थी मित्रों, यह चित्र आपकी पाठ्यपुस्तक में दिया गया है। आपको इस चित्र को देखकर चार से पांच वाक्य अपनी पाठ्यपुस्तक में लिखने होंगे।
विद्यार्थी मित्रों, आपको यह अभ्यास के प्रश्न समझ में आ गए होंगे। यह अभ्यास के प्रश्न आपको अपनी नोटबुक में लिखने होंगे। तो विद्यार्थी मित्रों, हम फिर मिलेंगे। આવજો।